तो ये नजारे में आपको दिखा रहा है आपने ब्लोग के जर्शे वे देख रहे हैं कोई-कोई बाइक मिल्टी है खड़ी कभी-कभी आये करती हैं ये और दोस्तों देख रहे हैं गाव में ऐसी रोड़ें रगा करते हैं तंसान रूड़ें कभी-कभी इनने गाड़ियां चलती हैं जंगलोगे वीच से गुजरना पड़ता है और इस उनसान रोडा आप देख हैं इस कर गेश से थality गई किलुमिटर चलने के बाद जो है यात्र तूड़ी होती है। पत्तर पत्तर और मिट्टी है काली मिट्टी अहां की है। यह हां की है। बहुत मुश्किल शाल जी वन कठे ना भरा होता है। जंगली चानवरु कव Druya कभ यहां पर वही बना रहता है साम को देख रहे हैं, भाग सीर वगरा यहां दिखते हैं साम को, हाला कि पहाड़ों की एरियां अच्छी लगती हैं, और पयावन की देश्टी से भी यह पहाड़ अच्छे हैं, यह पहाड़ों की एरियां को ही मैं ज्यादा दिखा रहा हूं, ताकि आप ल यह स्थिन विता प्रेड़ है तो रास्तों की स्थिति में आपको दिख रहा है कि इने पत्तर है रोड़ो में चलने में कितनी दिक्कत होती है कई किलोमेटर चार पांग किलोमेटर की दोरी ताई करने के गाद हम अपने घर तक पहुच पाते हैं तो अभी रोड़ो पर कोई बहां नहीं है कभी कभी चलते हैं कोई आत्री नहीं है क्योंगी सुझे सामी चलते हैं जाद है तो इसे पाशा ब्लोग में आप बिलाया तोडू का और गाउं का तो कैसा लगा जरूर बचाएं पता हैं नेक्स्ट ब्लोग में मिलता हूं तब तक के लिए धन्मवाद नवाशकर दोस्तों आज का ब्लोग में स्टार्ट कर रहा हूं और आपको सुंदर नजारा पहाड का दिखा रहा हूं आस्मान में जो रहे हलके हलके बादल है अभी और जो पहाड की आप इरिया दिख रहे हैं शामने जो में दिखा रहा हैं यह हल्दवानी है और इसकी ठीक इदर गुन निक्ताल है और यह जोलिकोट और यह गाउं है तो दोस्तों एक गाउं दिखाया मैंने और यह रोडे दिखाई गाउं की कैसा लगा है ब्लोग जुरूर बताएं और ऐसे ही सुंदर राडो की निजारा कुमा आपको आगी को भी दिखाता रहा हूंगा तो आप लोगों को आपको ऐसे पूट चाहिए नेक्स्ट व्लोग की कि एलब पोगो का लुट झाउंगा बताएं कैसा ड़ी बताव स्साइए पू Bowl झाउंगा're झाउंगार की की नेक्स्ट आपको यद्वार मैं आपको और देखाई लोगोगोगोडब दिखादिन पाउंगार की गड़े आपको पड़े आपको पीषाज बतावार की और